नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल Hindu Teerth Sthal में आपका स्वागत है। आदरणीय दर्शकों, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और इस समय हमारे चैनल के माध्यम से आपके सामने हिंदुओं के पावन सात पुरियों अर्थात सप्तपुरियों की जानकारी लेकर के एक विशेष श्रृंखला प्रस्तुत की जा रही है। लेकिन वे सात पुरियां कौन सी हैं, उन सात पुरियों की अलग-अलग जानकारी सात वीडियो के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत की जा रही है। लेकिन वे सात पुरियां हैं कौन, इन्हें एक श्लोक के माध्यम से इस प्रकार से पंक्तिबद्ध किया गया है। अयोध्या मथुरा माया काशी कांची अवंतिका पुरी द्वारावती चैव सप्तैता मोक्षदायिका। यदि आप इस श्लोक का अर्थ समझें तो इस श्लोक के अनुसार पर अयोध्या, मथुरा, माया, माया अर्थात हरिद्वार, काशी, काशी अर्थात वाराणसी, कांचीपुरम, अवंतिका, अवंतिका अर्थात उज्जैन, द्वारावती, द्वारावती अर्थात द्वारकापुरी, ये सातों मोक्षदायिनी पवित्र नगरियां हैं। इन्हें ही सप्तपुरी कहा जाता है। ये सात नगर, ये सप्तपुरियां अलग-अलग देवी देवताओं से संबंधित हैं। अयोध्या भगवान श्री राम से संबंधित है, मथुरा और द्वारिका भगवान श्री कृष्ण से संबंधित है, वाराणसी और उज्जैन भगवान भोलेनाथ से संबंधित है, हरिद्वार माता गंगा एवं विष्णु जी से संबंधित है, कांचीपुरम माता पार्वती से संबंधित है। सप्तपुरियों की श्रृंखला में आज हम आपके सामने द्वारकापुरी के बारे में संपूर्ण जानकारी लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बता देना चाहते हैं कि हमारा दूसरा चैनल भी है जिसका नाम है Alok Tiwari एस्ट्रोलॉजर। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उपलब्ध है। आप उस चैनल पर जाकर के ज्योतिष एवं अध्यात्म की संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। आदरणीय दर्शकों, द्वारका हिंदू धर्म के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण एवं प्राचीन धर्म नगरी है। द्वारका भगवान श्री कृष्ण की कर्मभूमि, हिंदुओं के पावन चार धामों में से द्वितीय धाम एवं पावन सप्तपुरियों में से एक पुरी है। कहाँ स्थित है द्वारका धाम? भूमंडल में दक्षिण एशिया स्थित भारतवर्ष के पश्चिमी छोर पर गुजरात राज्य के देवभूमि द्वारका जिले में स्थित एक प्राचीन हिंदू तीर्थ स्थल है। द्वारका धाम ओखा मंडल के पश्चिमी तट पर गोमती नदी और अरब सागर के किनारे बसा हुआ है। यह श्री कृष्ण के प्राचीन राज्य द्वारका का स्थल है और गुजरात की सर्वप्रथम राजधानी मानी जाती है। महात्म्य। द्वारका धाम अत्यंत महत्वपूर्ण हिंदू तीर्थ स्थल है। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार पर द्वारकापुरी भगवान श्री कृष्ण के द्वारा बसाई हुई नगरी है। यह भगवान श्री कृष्ण की कर्मभूमि है। द्वारका भारत के सात सबसे प्राचीन शहरों में से एक है। द्वारका सात पुरियों में से एक पुरी तथा हिंदुओं के पावन चार धामों में से एक धाम है।
द्वारका धाम के प्रभाव से कीट पतंग, पशु पक्षी तथा सर्प आदि योनियों में पड़े हुए समस्त पापी भी पाप मुक्त हो जाते हैं। फिर जो लोग द्वारका में निवासरत हैं और जितेंद्रिय होकर भगवान श्री कृष्ण की श्रद्धापूर्वक सेवा करते हैं, उनके विषय में तो कहना ही क्या है। द्वारका में रहने वाले समस्त प्राणियों को जो गति प्राप्त होती है वह बड़े बड़े मुनियों को दुर्लभ होती है। द्वारका निवासियों का दर्शन और स्पर्श करके भी मनुष्य बड़े बड़े पापों से मुक्त होकर के स्वर्ग लोक में निवास करते हैं। पवन द्वारा उड़ाई गई द्वारका की रज भी पापियों के पाप को मुक्त करने वाली मानी गई है। द्वारका समस्त क्षेत्रों और तीर्थों से उत्तम कही गई है। द्वारका में किए गए यज्ञ, हवन, तप, जप एवं दान का करोड़ गुना एवं अक्षय फल प्राप्त होता है। द्वारका की पौराणिक दृष्टिकोण। भगवान श्री कृष्ण का जन्म मथुरा में हुआ, लेकिन उन्होंने द्वारका में राज किया। द्वारका में ही बैठे बैठे उन्होंने संपूर्ण देश की बागडोर अपने हाथ संभाली थी। पांडवों को सहारा दिया, धर्म की जीत कराई, शिशुपाल और दुर्योधन जैसे अधर्मी राजाओं का अस्तित्व समाप्त किया। द्वारका अपने समय में संपूर्ण देश की राजधानी बन गई थी। बड़े बड़े राजा यहां आते थे और बहुत से मामलों में भगवान श्री कृष्ण की सलाह लिया करते थे। द्वारका धाम का धार्मिक महत्व होने के साथ साथ इस स्थान पर कई गूढ़ रहस्य भी छिपे हुए हैं। द्वारका की वैज्ञानिक दृष्टिकोण। ऐसी मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण के गोलोक धाम प्रस्थान करने के बाद उनकी बसाई हुई द्वारका नगरी समुद्र में विलीन हो गई। आज भी इस स्थान पर उस नगरी के अवशेष मौजूद हैं। लंबे समय से प्रसिद्ध शोधकर्ताओं ने पुराणों में वर्णित द्वारिका के रहस्य का पता लगाने का प्रयास किया, लेकिन वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित कोई भी अध्ययन कार्य अभी तक पूर्ण नहीं हो पाया है। द हिंदू की एक रिपोर्ट के अनुसार पर उन्नीस में सबसे पहले द्वारका नगरी का एग्जीबिशन डेक्कन कॉलेज पुणे के डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी और गुजरात सरकार ने मिलकर किया था। इस दौरान करीब 3000 साल पुराने बर्तन प्राप्त हुए थे। इसके लगभग 10 वर्ष बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की अंडर वाटर आर्कियोलॉजी विंग को समंदर में कुछ तांबे के सिक्के और ग्रेनाइट स्ट्रक्चर भी प्राप्त हुए। 2005 में द्वारका के रहस्यों से पर्दा उठाने के लिए अभियान शुरू किया गया था। इस अभियान में भारतीय नौसेना ने भी मदद की थी। अभियान के दौरान समुद्र की गहराइयों में कटे छटे पत्थर मिले और यहां से लगभग 200 अन्य नमूने भी एकत्र किए गए थे, लेकिन आज तक यह तय नहीं हो पाया है कि यह वही नगरी है अथवा नहीं जिसे भगवान श्री कृष्ण ने बसाया था। आज भी यहां वैज्ञानिक समंदर की गहराइयों में कैद इस रहस्य को सुलझाने में लगे हुए हैं।
द्वारका में स्थित तीर्थ स्थल, मंदिर एवं अन्य दर्शनीय स्थल। द्वारका एवं द्वारका के आसपास विभिन्न दर्शनीय स्थल हैं, जैसे कि गोमती द्वारका, निष्पाप कुंड, रणछोड़ जी का मंदिर, कुशेश्वर मंदिर, चक्र तीर्थ, कैलाश कुंड, शारदा मठ, नागेश्वर ज्योतिर्लिंग, रुक्मणी मंदिर, गोपी तालाब, bet dwarka इत्यादि महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों का दर्शन लाभ प्राप्त किया जा सकता है। यात्रा, दर्शन एवं पूजन हेतु उचित समय। यदि आप द्वारिका की यात्रा पर आना चाहते हैं तो द्वारका का तापमान और वातावरण समशीतोष्ण होने से आप पूरे वर्ष भर यहाँ कभी भी आ सकते हैं। द्वारका के अधिकतर मंदिर प्रातः छह बजे से दोपहर एक बजे तक और सायं तीन बजे से रात्रि के दस बजे तक खुले रहते हैं। दर्शनार्थियों को इसी हिसाब से अपना कार्यक्रम बनाना चाहिए। ठंड एवं गर्मी के मौसम को ध्यान में रखते हुए समय में कुछ फेरबदल होते रहते हैं। आवागमन के साधन। यदि आप भगवान श्री कृष्ण की कर्म भूमि द्वारका तक दर्शन एवं यात्रा हेतु आना चाहते हैं तो विभिन्न साधनों के माध्यम से यहाँ तक बहुत ही आसानी से पहुँच सकते हैं। यदि निकटवर्ती रेलवे स्टेशन की बात करें तो द्वारका रेलवे स्टेशन जो कि द्वारका में ही है। निकटवर्ती हवाई अड्डे की बात करें तो जामनगर एयरपोर्ट जामनगर जो कि द्वारका से मात्र 126 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। द्वारका संपूर्ण भारतवर्ष से रेल एवं सड़क मार्ग के माध्यम से बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। आप द्वारका तक ट्रेन, बस अथवा स्वयं के कार के माध्यम से बहुत आसानी से पहुंच सकते हैं और यहां आकर के द्वारिकाधीश का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं, गोमती नदी में स्नान कर सकते हैं। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने सप्तपुरियों में से एक पुरी द्वारिका के बारे में संपूर्ण जानकारी प्रस्तुत की गई। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि द्वारका के बारे में सभी लोगों को जानकारी प्राप्त हो सके और यहां आकर के सभी लोग श्री द्वारकाधीश का दर्शन लाभ प्राप्त करते हुए उनसे आशीर्वाद प्राप्त कर सकें। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो के साथ किसी नए तीर्थ स्थल की नई जानकारी लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय द्वारकाधीश, जय जय गुरुदेव।